नमस्कार जन्भावना टाइम्स में आपका स्वागत है मैं हुगारगी दिवा स्वपन या खयाली पुलाव पकाना जैसे शब्द आपने कई दफा सुने होगा यानि कि दिन में सपने देखना कहाबद भी है यानि अपने विचारों में ऐसे खो जाना जैसे आप कोई स्वपन देख रहे हूं और जल्द ही पूरा होने जा रहा है वैसे तो जादातर लोग अपने भीतर सोच विचार की प्रक्रिया से बचते हैं यहां तक की वो इसके वजायत तकलीव सहना भी पसंद कर लेते हैं लेकिन एक स्टडी बताती है कि अपने भीतर विचार मंधन से बचने की एक वज़ा ये हैं कि हम सोच विचार की प्रक्रिया को कम आगते हैं युनिवर्सिटी ओफ फ्लॉरिडा के डे ड्रीमिंग और वोर्डम पर स्टडी कर रही डॉक्टर एरिन वेस्ट गेट का कहना है कि विचारों में खो जाना एक तरह की थेरपी है ये हमारे लिए फाइदे का सौधा बन सकती है अगर सोच विचार को सही दिशा और परिस्तितिया दी जाए खास तरह से डे ड्रीमिंग करें तो ये हमें स्तिरता खुशी देता है और ज़्यादा रशनात्मक बनाता है समय स्याओ के समाधान में भी इसके अच्छे नतीजे मिलते है डॉक्टर वेस्ट गेट का कहना है कि ऐसा समय विचारों में खोने के लिए सबसे सही है जब आप कोई ऐसा काम कर रहे हो जिसमें मानसिक रूप से ध्यान केंडित करने की जरूरत नहीं हो तो आप उस समय भीतर के विचारों पर फोकस करें जैसे कि बागबानी, वोग या ब्रश करते हुए ऐसा किया जा सकता है लेकिन इसका आर्थ ये नहीं कि कुछ भी ना करें और सिर्फ दिन में सबने देखते रहे University of California के जोनाथन सूलर का कहना है कि छोटे मोटे काम करते समय डे ड्रीमिंग जाधा आसान है डॉक्टर वेस्ट गेट का कहना है कि पॉजिटिव सोचे और अपने विचारों को नियंतरित करें जैसे कि अच्छी यादों के बारे में भविश्य में होने वाले किसी घटना के बारे में जिसका इंतजार हो या उन लोगों के बारे में जिनकी आप फिक्र करते हो डॉक्टर सूलर का कहना है कि विचारों में दिलचस्प आइडिया पर फोकस करने से क्रियेटिविटी बढ़ती है किसी समझसा का हल खोजने में लगे लोग ब्रेक लेकर कोई और छोटा मोटा काम करते हुए ज़ादा रशनात्मक हल खोजने में सफल रहते हैं चुपचाप बैठे हुए सोचते रहने या कोई जटिल काम करने या ब्रेक ना लेने से समझसा का हल और मुश्किल हो जाता है रिसर्च बताता है कि दे ड्रीमिंग से याददाश अच्छी होती है जानकारों के अनुसार इनसान अपने जागनने के समय का 47 फीस्ती दे ड्रीमिंग में बिताता है आसपास की चीजों से हट कर विचार वैक्यूम में भटकने लगता है ये सही दिशा में होने से मेमोरी बहतर होती है और मल्टी टास्किंग में आसानी होती है हमेशा positive रह सकते हैं जर्मिनी के University of Tubenzen के मनोविज्यानिक के मुरायामा का कहना है कि वैसकों से अनुमान करने को कहा गया है कि शान कमरे में अकेले बैठना उनको कितना पसंद आएगा उसके बाद उनको 20 मिनिट इस तरह से बैठने को कहा गया उनको अनुमान से जादा खुशी महसूस हुई यानि कि कुल मिला कर ये कहा जा सकता है कि सही समय पर आपके मन में सही बिचार हो सही परिवेश हो, सही वातावरन हो तो day dreaming अच्छा result दे सकता है वो आपको mental therapy करा सकता है आपकी नकारात्मकता को बदल कर आपको सकारात्मक बना सकता है इसलिए जरूरी है कि आप सही समय पर positive सोच और रोचक आइडिया के साथ अपने विचारों में खो जाएए और फिर देखे आपको कैसा मैसूस हो रहा है बाकी खबरों के लिए आप हमारे वेबसाइट www.thejbt.com को लोगिन कर सकते हैं देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रही है जन्भावना टाइम्स नमस्कार